जब भी हम किसी स्टॉक को एनालाइज करते हैं तो अक्सर net profit की बात करते हैं और जज करते हैं कि अगर प्रॉफिट अच्छे होंगे तो कंपनी अच्छी होगी। वो तो अच्छी बात है, लेकिन अगर मैं कहूं कि बिना net profit देखे आप केवल अंदाजा नहीं बल्कि स्टॉक का प्राइस भी जज कर सकते हैं, तो इंटरेस्टिंग लगा ना। तो आज की वीडियो में आपको एक अलग तरीका सिखाऊंगा जिससे आप स्टॉक के प्राइस का पता कर सकते हैं, डिसाइड कर सकते हैं अंडर वैल्यू है, ओवर वैल्यू है। ठीक है, तो ना कोई चार्ट ना कंपनी की एनालिसिस। आज की वीडियो फुल लर्निंग की है। नोटबुक और पेन निकाल लीजिए और लिखना शुरू कीजिए। और पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा ऐसे ही लर्निंग भरी वीडियो के लिए। रोज पांच से दस हजार रुपया हर ट्रेडर लॉस करता है, तभी तो एज पर सेबी डेटा दस में नौ लोग लॉस में हैं। लेकिन भैया कब तक करोगे लॉस? वहां पर एक छोटी स्मॉल जेन्युइन फी देकर, एक रियल हैंड होल्डिंग मेंटरशिप लेकर, प्रॉपर से सीखकर आप खुद के बॉस बन सकते हो और कमा सकते हो, नौकरी से आजादी की तरफ कदम बढ़ा सकते हो, जहां प्राइस एक्शन, एडवांस प्रिडिक्शन सब सिखाने वाले हैं। तो nine seven zero eight zero nine four three two one पे कॉल कीजिए। लेडीज, आर्मी पर्सन, हैंडीकैप सबके लिए डिस्काउंट है, मौका ना जाए, कॉल कीजिए, टीम से बात कीजिए, सीखेंगे तभी कमाएंगे। तो आज हम बात करेंगे कंपनी के सेल की और कैसे हम किसी स्टॉक के प्राइस को प्रिडिक्ट कर सकते हैं। तो बिना किसी बात के पहले आपको फॉर्मूला बता देता हूं कि इसको अप्लाई कैसे करना है, फिर आपको लाइव दिखाएंगे स्क्रीनर पे। तो सबसे पहले हम निकालेंगे net sale per share, मतलब कंपनी एक शेयर पर कितना रेवेन्यू बना रही है। ये सब क्यों निकाल रहे हैं वो बताऊंगा, बट ये है net sale per share. कैसे किया? टोटल सेल को डिवाइड कर दिया टोटल नंबर ऑफ शेयर से, ठीक है, तो पर शेयर नेट सेल हमारा निकल के आ जाता है। तो ये था फॉर्मूला जिसमें हमने टोटल सेल को नंबर ऑफ शेयर से डिवाइड किया और इससे हमारा आ गया क्या, net sale per share. So जैसे हम बैंक के लिए बुक वैल्यू निकालते हैं, सेम ये तरीका है नॉन बैंकिंग कंपनी के लिए जो फाइनेंशियल काम नहीं करती, यानी बैंकिंग शेयर पे ये रूल अप्लाई नहीं होगा। इसमें एक डाउट होगा, आपने net profit तो देखा नहीं, तो क्या वो नहीं देखना चाहिए? बिल्कुल देखना चाहिए, क्योंकि net profit ये दिखाता है कि कंपनी कितना पैसा घर ला रही है। लेकिन कई बार आपने सुना होगा कि कंपनी के सेल बढ़ रहे हैं लेकिन प्रॉफिट कम हुए। इसकी कई वजह होती है, जैसे नए ब्रांच को खोलना, कैपेक्स कर देना या फिक्स एसेट बाय कर लेना। तो इन सारी चीजों से कई बार प्रॉफिट कम हो जाता है, मतलब सेल तो बढ़ रहा है बट प्रॉफिट कम हो जाता है। तो वो दिखाती है कि आने वाले फ्यूचर में प्राइस कितना होना चाहिए। तो अब चलिए किसी कंपनी को लाइव एग्जांपल से समझते हैं और उसके प्राइस को प्रिडिक्ट करने की कोशिश करते हैं। तो चलते हैं स्क्रीनर पर, दो एग्जांपल देखेंगे, एक टाटा स्टील का और एक एलआईसी का, और लास्ट में एक और बेहतरीन हुक दिखाऊंगा जो बिग आई ओपनर होगी। बिग आई ओपनर क्यों बोल रहा हूं, उसका भी एक राज है, क्योंकि आप सब एक बहुत बड़ी गलती करते हो।
तो हम स्क्रीनर पे आ गए, टाटा स्टील का चार्ट है, नंबर ऑफ इक्विटी शेयर दिख रहा है और सेल्स दिख रहा है, ठीक है, ध्यान रखिएगा। और टाटा स्टील का एक सौ अड़सठ का प्राइस दिख रहा है। कैलकुलेशन मैंने बता दी थी, अभी मैं वो करने वाला हूं। उसी तरीके से एलआईसी का भी नंबर ऑफ इक्विटी शेयर दिख रहा है और सेल्स दिख रहा है, ठीक है, और इसका प्राइस दिख रहा है। अब देखिए ये टाटा स्टील है, sales divided by number of equity share था, तो ये जो वैल्यू थी दो लाख तैंतीस हजार चार सौ पैंतालीस करोड़ की, बारह सौ अड़तालीस से जब हमने डिवाइड की तो वन एटी सेवन आया। उसी तरीके से एलआईसी की कहानी है, जब हमने डिवाइड की तो बारह सौ तिहत्तर आया। मैंने कहा था प्राइस ध्यान रखिएगा, तो अब देख लीजिए ये नौ सौ छिहत्तर यानी जो रियल वैल्यू होनी चाहिए उससे नीचे चल रहा है, ये टाटा स्टील जो रियल वैल्यू होनी चाहिए उससे नीचे चल रहा है। तो ये एक पैरामीटर है जिस पैरामीटर पर हमें ये बताने की कोशिश कर रहा है कि ये दोनों शेयर अपने सेल के आधार पर अंडर वैल्यू हैं। फर्स्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट। लेकिन कभी भी सिर्फ ये देखा और ट्रेड किया, बिगेस्ट मिस्टेक। तो फिर करना कैसे है उस पर भी आऊंगा, लेकिन एक मैंने कहा था ना बिग आई ओपनर, आप लोग क्या गलती करते हो। वहां पे राजेश एक्सपोर्ट जिसपे हमने वीडियो बनाई भी है कई बार, अगर उसकी वैल्यूएशन को देखें तो दस हजार तीन सौ अट्ठाईस आएगा। और राजेश एक्सपोर्ट कहाँ चल रहा है वो मैं आपको यहां से, तो राजेश एक्सपोर्ट तीन सौ तीन रुपए पे चल रहा है। गोल्ड रिफाइनिंग का काम है जिसपे ऑलरेडी मैंने वीडियो बनाई थी, आप लोगों ने बहुत प्यार दिया है, अगर नहीं देखा हो क्या गेम चल रहा है किस तरीके से वो बताया। तो अब कहोगे सर इधर डरा भी दिया इधर बता भी दिया। जितनी भी अच्छी फंडामेंटल कंपनियां हैं, जो ईमानदार हैं, प्रमोटर अच्छे हैं, जो ईमानदारी से काम कर रही हैं, उनका फ्यूचर विजन है, ऐसी कंपनियों में तो ये रूल लागू होता है। तो वहां पर जब टेक्निकल का कॉम्बो बनता है या मान लीजिए उस भाव से नीचे आता है, हर बार कई बार गिरावट होती है ना मार्केट में, तो मार्केट अपने उस रियल वैल्यू से जब नीचे आता है तो वहां पर इन्वेस्टर, जो बड़े दिग्गज इन्वेस्टर हैं, D I I, F I I, mutual fund house, तब वो इस चीज का यूज करते हैं और इसको सौदे को पकड़ते हैं। तो आप भी इस तरीके से पकड़ सकते हो। तो कैसी लगी लर्निंग और अर्निंग बताइएगा, वीडियो को शेयर कर दीजिएगा और भूलिएगा मत, बैंकिंग पर ये रूल अप्लाई नहीं होता है।